हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का आज के एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम tata tiago के बेस वेरिएंट एक्स ई को कंपेयर करने वाले हैं Hyundai Grand i ten Nios के बेस वेरिएंट एरा के साथ में। अगर दोस्तों आप इन दोनों में से किसी एक गाड़ी को खरीदने का प्लान बना रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए। इसमें हम इन दोनों ही गाड़ियों के इंजन, features, price सभी कुछ कंपेयर करके आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं इन दोनों गाड़ियों में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों इन दोनों गाड़ियों के अंदर मिलने वाले सभी features को कंपेयर करने से पहले एक बार हम इस गाड़ी की बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको बता देते हैं, जैसे कि इस गाड़ी का price, इनमें मिलने वाले इंजन ऑप्शन और इन दोनों गाड़ियों के ऑप्शंस। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के price के बारे में। Tata Tiago base variant X E आपको मिलता है चार लाख उनसत्तर हजार रुपये में और Hyundai Grand i ten Nios का बेस वेरिएंट एरा आपको मिलेगा पाँच लाख सात हजार रुपये में। दोनों वेरिएंट में अगर price डिफरेंस की बात करें तो Hyundai Grand i ten Nios का एरा वेरिएंट आपको अड़तीस हज़ार रुपये महंगा मिलता है tata tiago के एक्स ई वेरिएंट से। बेस वेरिएंट की price के अलावा दोस्तों बेस से एक ऊपर वाले वेरिएंट की price भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इन दोनों गाड़ियों की डायमेंशंस के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं इन दोनों ही गाड़ियों की डायमेंशंस दी हुई है। लेंथ की अगर बात करें तो चालीस एम एम की लेंथ ज़्यादा मिलती है Hyundai Grand i ten Nios के अंदर। विड्थ की बात करें तो तीन एम एम की विड्थ यहाँ पर आपको nios में ज़्यादा मिलती है, जो कि लगभग बराबर ही है tata tiago के। तीन एम एम ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। अगर हाइट की बात करें तो tata tiago में आपको पंद्रह एम एम की हाइट ज़्यादा मिल जाती है। व्हील बेस की अगर हम बात करें तो पचास एम एम का व्हील बेस आपको ज़्यादा मिल जाता है hyundai की Grand i ten nios में। ज़्यादा व्हील बेस होने से दोस्तों आपको Hyundai Grand i ten Nios में थोड़ा सा अच्छा केबिन स्पेस देखने को मिल जाएगा। बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो tata tiago में आपको मिलता है दो सौ बयालीस लीटर का बूट स्पेस और hyundai की Grand i ten Nios में आपको मिलता है दो सौ साठ लीटर का बूट स्पेस। अठारह लीटर का बूट स्पेस आपको nios में मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर हम बात करें तो एक सौ सत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है टाटा की टियागो में, एक सौ पैंसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है hyundai की Grand i ten Nios में। साइज की बात करें तो tata tiago में आपको एक सौ पचहत्तर sixty five R fourteen inch के टायर मिलते हैं। Hyundai की Grand i ten Nios में आपको एक सौ पैंसठ सेवेंटी are fourteen inch के टायर मिल जाते हैं। मतलब कि इन दोनों ही गाड़ियों के बेस वेरिएंट में आपको चौदह इंच के टायर दिए गए हैं। ये तो होगी दोस्तों इस गाड़ी की डायमेंशंस। एक बार हम बात कर लेते हैं इन दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। tata tiago में आपको वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन है। Hyundai Grand i ten Nios में आपको वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन है। पावर की बात करें तो tata tiago में आपको छियासी पी एस की पावर मिलती है और तिरासी पी एस की पावर मिलती है आपको hyundai की Grand i ten Nios में। एक सौ तेरह एन एम का टॉर्क मिलता है tata tiago में और एक सौ तेरह एन एम का टॉर्क मिलता है आपको hyundai की Grand i ten Nios में, जो कि बराबर है।
माइलेज की बात करें तो nineteen point eight K M P L की माइलेज tata tiago के साथ में क्लेम की जाती है और इक्कीस पॉइंट सात के एम पी एल की माइलेज hyundai की Grand i ten nios के साथ में क्लेम की जाती है। ट्रांसमिशन की अगर हम बात करें तो इन दोनों ही गाड़ियों के अंदर आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और automatic ट्रांसमिशन भी मिल जाता है और बी एस सिक्स कंप्लाइंट दोनों ही इंजन दिए गए हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के exterior. तो फ्रंट से दोस्तों आप इन दोनों ही गाड़ियों का exterior डिजाइन देख सकते हैं। इन दोनों ही गाड़ियों के फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प दिए गए हैं और हेलोजन टेल लैम्प भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। फॉग लैम्प यहाँ पर आपको इन दोनों वेरिएंट में नहीं मिलेंगे और ब्लैक कलर के डोर हैंडल और ओ आर वी एम यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट में दिए गए हैं। वहीं अगर इन दोनों गाड़ियों के interior की बात करें तो इन दोनों गाड़ियों का interior आपको डुअल टोन कलर में देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा सा प्रीमियम लगता है। म्यूजिक सिस्टम यहाँ पर आपको interior में देखने को नहीं मिलेगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले कॉमन features के बारे में, जो कि दोनों ही गाड़ियों में बराबर आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले सेफ्टी features की बात कर लेते हैं। तो दोनों ही गाड़ियों के अंदर आपको स्टैंडर्ड सेफ्टी features के लिए dual front airbag, A B S with E B D मिल जाता है, रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाता है, सीट बेल्ट वार्निंग और हाई स्पीड अलर्ट का फीचर भी मिल जाता है। Seat belt pretensioners with load limiter का फीचर भी यहाँ पर आपको दिया गया है। बात करें कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के features के बारे में तो जैसा कि ये बेस वेरिएंट है तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बड़े features देखने को नहीं मिलेंगे, फिर भी यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट के हिसाब से कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के लिए features दिए गए हैं। ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट यहाँ पर आपको मिल जाता है मोबाइल चार्ज करने के लिए, मैनुअल एयर कंडीशनर दिया गया है। Grand i ten nios के दोस्तों एरा वेरिएंट में आपको रियर एसी वेंट्स नहीं मिलता है। इसके अलावा Grand i ten nios के सभी वेरिएंट में आपको रियर एसी वेंट्स भी मिल जाता है। टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर आपको मिलती है, जो कि सिर्फ tata tiago में मिलेगी, nios में स्टीयरिंग एडजस्टमेंट नहीं मिलता है। मैनुअली एडजस्टेबल ओ आर वी एम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। Front and rear door pocket भी यहाँ पर आपको मिल जाती है सामान रखने के लिए। अगर बात करें कुछ ऐसे features के बारे में जो कि इन दोनों ही गाड़ियों में नहीं मिलते हैं, जैसे कि पावर विंडोज यहाँ पर आपको नहीं मिलती है tata tiago में, किसी भी तरह का म्यूजिक सिस्टम यहाँ पर आपको नहीं दिया गया है और व्हील कवर भी यहाँ पर आपको नहीं मिलते हैं। सेंट्रल लॉकिंग भी यहाँ पर आपको नहीं मिलती है। बात कर लेते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो tata tiago में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। hyundai की Grand i ten nios में आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। इनमें मिलने वाले features की बात करें तो trip meter, average fuel consumption, distance to empty, low fuel warning और डोर अजार वार्निंग जैसे फीचर भी दिए गए हैं। अब दोस्तों थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इन दोनों ही गाड़ी में मिलने वाले यूनिक features के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे tata tiago में मिलने वाले यूनिक features के बारे में, मतलब कि ऐसे फीचर जो कि आपको tata tiago के बेस वेरिएंट एक्स ई में मिलते हैं लेकिन Hyundai Grand i ten Nios के बेस वेरिएंट एरा में नहीं मिलते हैं। तो tata tiago के बेस वेरिएंट में आपको headlight and ignition on reminder का फीचर मिल जाता है। टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर आपको मिलती है tata tiago में, जो कि nios में नहीं मिलती है।
Front seat adjustable headrest यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, जबकि आपको nios के अंदर फिक्स्ड हेडरेस्ट देखने को मिलेंगे फ्रंट सीट के, जबकि रियर सीट के हेडरेस्ट आपको दोनों ही गाड़ियों के दोनों ही वेरिएंट में एडजस्टेबल नहीं मिलते हैं। tata tiago में दोस्तों आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जो कि nios में नहीं मिलता है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने में थोड़ा सा प्रीमियम लगता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं hyundai की Grand i ten nios में मिलने वाले यूनिक features के बारे में। तो hyundai की Grand i ten nios में आपको फ्रंट पावर विंडोज दी गई हैं, लेकिन tata tiago में आपको फ्रंट पावर विंडोज और रियर पावर विंडोज दोनों ही नहीं मिलती हैं। Grand i ten nios में आपको इमरजेंसी स्टॉप सिग्नल का फीचर भी मिल जाता है। तो दोस्तों ये वो सभी फीचर है जो कि आपको इन दोनों ही गाड़ियों के बेस वेरिएंट में मिलते हैं। एक बार बात कर लेते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के साथ में दी जाने वाली वारंटी ऑफर के बारे में। तो tata tiago में आपको टू ईयर और सेवेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर की वारंटी मिलती है और hyundai की Grand i ten nios में आपको थ्री ईयर और वन लाख किलोमीटर की वारंटी दी जाती है कंपनी द्वारा। अब हम बात करते हैं कि आपको इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी का बेस वेरिएंट खरीदना चाहिए। features की अगर हम बात करें तो दोनों ही गाड़ियों के अंदर आपको लगभग बराबर features दिए गए हैं। Hyundai Grand i ten nios में आपको फ्रंट पावर विंडोज मिल जाती हैं, लेकिन tata tiago में आपको नहीं मिलती है, जो कि एक कन्वीनियंस का फीचर है जो कि डेली यूज में आता है। tata tiago में दोस्तों आपको थ्री सिलेंडर का पेट्रोल इंजन मिलता है, लेकिन hyundai की Grand i ten nios में आपको फोर सिलेंडर का पेट्रोल इंजन दिया गया है, जो कि tiago के इंजन से थोड़ा सा बेहतर परफॉर्मेंस आपको देगा। Grand i ten nios में दोस्तों आपको थोड़ा सा व्हील बेस भी बड़ा मिल जाता है, जिससे कि आपको केबिन में स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा। रियर सीट में भी यहाँ पर आपको स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा टाटा की tiago से। तो दोस्तों यहाँ पर आपको डेफिनेटली hyundai की Grand i ten nios के एरा वेरिएंट पर जाना चाहिए। hyundai की आफ्टर सेल सर्विस भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इन दोनों गाड़ियों को लेकर आपके क्या विचार हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में।
Yeah.